Mumbai का रुख करेंगे। Mumbai में फिर दिखी पलायन की तस्वीरें। प्रवासियों को लगा कंप्लीट लॉकडाउन का डर और इस आशंका के चलते एक बार फिर पलायन की तस्वीरें सामने आने लगी हैं। Mumbai से घर लौटने के लिए रेलवे स्टेशन पर काफी संख्या में लोग जुट गए हैं अपने परिवार के साथ। तस्वीरें आपके सामने। Lokmanya Tilak Terminus पर भी भारी भीड़ नजर आ रही है ऐसे प्रवासियों की जो Mumbai से पलायन कर रहे हैं। यहां रेलवे स्टेशन का ताजा हाल जाना हमारी संवाददाता शिवांगी ठाकुर ने, उनकी यह ताजा रिपोर्ट देखिए।
Mumbai शहर में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं और शायद यही कारण है कि अब तमाम लोग धीरे धीरे अपने गांव की ओर चल पड़े हैं। मिनी लॉकडाउन पहले से शहर में लगाया गया है, जिसके बाद अब लोगों का ये कहना है कि महीने के तीस दिन में से दस दिन अगर छुट्टी रही, काम नहीं हुआ, तो ऐसे में जीविका कैसे चलेगी। तस्वीरें सीधे आपको दिखाते हैं Mumbai के कुर्ला टर्मिनस की। रोजाना यहाँ ऐसी ही तस्वीरें देखने को मिलती हैं। भारी संख्या में यात्री यहाँ पर आते हैं जो अपने अपने गंतव्य के लिए निकले हैं। हालांकि अमूमन हम देखते थे यहाँ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पाता था, लेकिन अब सख्ती बढ़ा दी गई है। लोगों को कहा गया है कि एक कतार बनाए और फिर वो स्टेशन के भीतर दाखिल हो। इसी के साथ साथ तमाम लोग जो हैं लाउड स्पीकर के ज़रिए उनको ये बताया जा रहा है कि कोरोना के जो गाइडलाइंस है उनका पालन किया जाना चाहिए। लोगों से हम बात कर रहे हैं, साफ तौर पर लोगों का कहना है कि तत्काल टिकट निकालकर बहुत सारे लोग अपने घर की ओर निकले हैं और समस्या को देखते हुए, स्थिति को देखते हुए ये फैसला ले रहे हैं, क्योंकि साफ तौर पर राज्य सरकार ने कहा है कि अगर लॉकडाउन लगाया भी गया संपूर्ण तो दो तीन दिन पहले बताया जाएगा। ऐसे में ये लोग कह रहे हैं कि अगर दो तीन दिन पहले बताया जाएगा तो भगदड़ हो जाएगी, इससे बेहतर है कि समय रहते ही हम अपने अपने घर की ओर चले जाएं। तो Mumbai में एक बार फिर से पलायन की तस्वीरें देखने को मिल रही है। कहाँ जा रहे हैं आप?
गांव जा रहे हैं उत्तर प्रदेश।
क्यों जा रहे हैं? क्या कोरोना से डर है?
हाँ, कोरोना से डर है इसलिए मैम कि लॉकडाउन लग जा रहा है। अभी गाड़ी घोड़ा बंद हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा। यहाँ रूम का भाड़ा सब कुछ देना हो तो गाड़ी घोड़ा चल नहीं रहा है और धंधा भी बंद हो गया है, कंपनी भी बंद हो रही है, इसलिए गांव पहुंच जाएंगे तो थोड़ा राहत हो जाएगी।
कोरोना की स्थिति को देखते हुए आप लोग ये फैसला ले रहे हैं कि चले जाना?
कोरोना के कोरोना के लिए
क्या डर है, क्या घबराहट?
डर है, काम धंधा बंद हो जाएगा, मजदूर आदमी है, कहाँ से पैसा आएगा, कहाँ क्या खाए पिएंगे। अगली बार हुआ तो तो ट्रक से गए थे, टिकट नहीं मिल रहा था, अभी ट्रेन चालू है तो निकल जाएंगे।
हाँ, पिछली बार जब लॉकडाउन था तब कहाँ थे,
मैं झारखंड चला गया था, ट्रेन से गया था।
कैसे गए थे? उस वक्त ट्रेन चल रहा था।
हाँ,
तो आप लोग क्या ये लग रहा है कि दोबारा लॉकडाउन नहीं लग जाए इसलिए पहले ही चले जा रहे हैं?
अभी क्या करेगा, अभी लॉकडाउन लगा दे रहा है, अभी बहुत पब्लिक ऐसे भूखा मर रहा है, अभी क्या करेगा। अभी आके दस पंद्रह दिन नहीं हुआ और ऐसे सब हो गया अभी।
बिल्कुल, तो तस्वीरें हमने आपको दिखाने की कोशिश की कि कैसे Mumbai में तमाम मजदूर जो हैं, जो अलग अलग काम करते हैं, वो अब पलायन कर रहे हैं। पिछली बार से उन्होंने एक कह सकते हैं सबक लिया है कि ज़्यादा भीड़ बढ़े उससे पहले ही अगर अपने गंतव्य तक पहुंच जाए तो बेहतर ही, और यही कारण है कि अब धीरे धीरे Mumbai के कुर्ला टर्मिनस पर पलायन की तस्वीरें दिखने लगी हैं। कैमरा पर्सन सुभाषिश दाम के साथ शिवांगी ठाकुर।
तो महाराष्ट्र की स्थिति विकट है। महाराष्ट्र दुनिया में सबसे बड़ा कोरोना हॉटस्पॉट बन चुका है। बढ़ते कोरोना ने राज्य में मिनी लॉकडाउन लगा दिया है, लेकिन कोरोना कंट्रोल के सभी बंदोबस्त बेकार साबित हो रहे हैं। वहीं टोटल कंप्लीट लॉकडाउन लगने के डर से पलायन भी जोर पकड़ चुका है, जिसकी तस्वीरें आपने देखी।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।